वैसे गाइस मुझे लग ही रहा था और सच में रात का वक्त है भाई, ये देखो ये कौन है? अबे ओके ठीक है, ये तो स्केलेटन है बट थोड़ा अजीब सा दिख रहा है। भाई ये अजीब ही स्केलेटन था, ऐसा लग रहा था ऐसे सौ साल से भाई नहाया नहीं है बंदा। और ये देखो भाई, ये स्केलेटन यहाँ पे एक और है। भाई एक मिनट, यहाँ पे काफी सारे स्केलेटन है, फटाफट अंदर भागो भाई, मेरा पोर्शन का इफेक्ट भी खत्म हो रहा है, मेरे को कुछ दिख नहीं रहा है भाई। ये कौन है? अबे ये तो फ्लैश है भाई, तू तो मर चुका था, तू यहाँ पे कैसे आ गया? अबे क्या चल रहा है, ये सच में फ्लैश ही है ना या फिर फ्लैश का कोई भूत या फिर आत्मा है? लास्ट एपिसोड में हम लोग प्लेस नंबर थ्री पे गए थे रिवेंज लेने के लिए। हाँ मुझे पता है हम लोग अच्छा खासा रिवेंज तो नहीं ले पाए, पर मैंने काफ़ी सारे ज़ॉम्बीज़ को मारा और मुझे इतनी सारी चीज़ें मिले कि भाई इतने सारे डायमंड मिले और पोशन ऑफ नाइट तो भाई मुझे भर भर के मिली और उसी को पी पी के मैं वहाँ पे लूटे जा रहा था। फिर भी मेरे पास काफ़ी सारे पोशन ऑफ नाइट बचे हैं। तो अब मैंने क्या सोचा भाई मेरे पास अभी इतने अच्छे खासे आर्मर्स है, वेपन्स भी है और साथ में काफ़ी सारे पोशन ऑफ नाइट भी है। तो मैं जाऊँगा प्लेस नंबर टू पे। वहाँ पे मैंने लूटा नहीं था because वहाँ पे भाई काफ़ी सारा अंधेरा रहता है, पर वहाँ पे काफ़ी मस्त मस्त लूट भी है। और अगर आप लोग ने मेरा पहले का एपिसोड देखा तो भाई आप लोग को पता होगा कि वहाँ पे भी मॉब्स के स्पॉनर और भाई वहाँ के तो मॉब काफ़ी ज़्यादा डेंजर है, उड़ उड़ के आसमान से हमला करते हैं। बट अभी जिस टाइप के भाई मेरे पास वेपन है, चाहे वो लोग आसमान से हमला करे या फिर जमीन से, मैं उन सबको मार के खत्म कर दूंगा। तभी मुझे वहाँ पे चलने का तैयारी करना चाहिए। और हाँ मुझे पता है कि आप सब ये सोच रहे हो कि भाई मैं आप लोग को दिख क्यों नहीं रहा, मैं इनविजिबल कैसे हो गया। तो मैं आप लोग को बता दूं भाई प्लेस नंबर थ्री पे एक ऐसे भी है जो टीएनटी टाइप फूटते हैं और जब वो सब फूटते हैं तो भाई हम लोग को डैमेज तो इतना नहीं पड़ता, बट हम लोग इनविजिबल हो जाते हैं और किसी को दिखते नहीं। वैसे इससे काफ़ी सारा फायदा है, कोई भी मॉब मुझे देख नहीं पाएगा। और हाँ टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, मैं ज़िंदगी भर इनविजिबल नहीं रहूँगा भाई, मैं इसका इफेक्ट हटा सकता हूँ मिल्क पी के। ओके ठीक है, अभी टनल को पार करने के लिए भाई मुझे यहाँ से निकलना पड़ेगा और ये जगह काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है क्योंकि यहाँ पे इतने सारे स्पॉनर भाई काफ़ी सारे मॉब स्पॉन होते हैं और वो सब मॉब काफ़ी ज़्यादा डेंजर है भाई, उनका डैमेज काफ़ी ज़्यादा है। ओके ठीक है, फाइनली मैं बच के यहाँ से आ चुका हूँ। और भाई इस बार तो कोई भी मॉब स्पॉन नहीं हुआ क्योंकि पहले तो काफ़ी सारे स्पॉन होते रहते थे। और नहीं नहीं देखो भाई एक और मॉब स्पॉन हो गया है, इसको पहले मार के खत्म करो। और भाई लोग सुन लो, अगर दोबारा से कोई यहाँ पे स्पॉन हुआ ना तो तुम लोग का भाई स्पॉनर ही उड़ा दूंगा टीएनटी से। वैसे गाइस मुझे लग ही रहा था और सच में रात का वक्त है भाई, ये देखो ये कौन है? अबे ओके ठीक है, ये तो स्केलेटन है बट थोड़ा अजीब सा दिख रहा है भाई, ये अजीब ही स्केलेटन था, ऐसा लग रहा था ऐसे सौ साल से भाई नहाया नहीं है बंदा, पूरा गंदा गंदा हुआ। तो भाई ऊपर से भी काफी सारा आवाज आ रहा है, मुझे ऊपर चल के देखना चाहिए। और ये देखो भाई ये स्केलेटन यहाँ पे एक और है भाई, एक मिनट, यहाँ पे काफी सारे स्केलेटन है, फटाफट अंदर भागो भाई, मेरा पोर्शन का इफेक्ट भी खत्म हो रहा है, मेरे को कुछ दिख नहीं रहा है भाई। अभी तक मुझे सब कुछ दिख रहा था क्योंकि भाई रात था और मैंने पोर्शन पिया हुआ था। ओके ठीक है, मैं कवर में आ चुका हूँ। तो फिर भाई मैं ऐसे ही आगे बढ़ूंगा। वैसे यहाँ पे काफी सारा अंधेरा है भाई, देखो एक और स्केलेटन आ गया। फिलहाल इसको तो मैंने मार के खत्म कर दिया, ये पहले से डैमेज था भाई, इतना ज़्यादा अंधेरा और साथ में भाई कितने सारे स्केलेटन थे। ओके ठीक है, मेरे पास टोटल तीन बॉटल है बट मैं उन्हें पीना नहीं चाहता। पहले यहाँ पे आओ भाई, अपना हेल्थ फुल करो, फिर हम आराम आराम से टॉर्च लगाते लगाते आगे बढ़ेंगे। आवाज़ कहाँ से आ रहा है? ओके ठीक है भाई, स्केलेटन यहाँ पे भाई, ऐसे तो इनसे लड़ना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। भले ही मेरे पास काफ़ी अच्छे खासे आर्मर और वेपन है बट भाई अंधेरे में इन्हें मारना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जा रहा है भाई, साथ में रात भी है, कुछ दिख भी नहीं रहा, सुबह होने में पता नहीं कितना टाइम लगेगा।
ओके ठीक है, कैसे तो करके भाई बचते बचाते हुए मैं बाहर आया और यहाँ पे एक स्केलेटन आ गया था। फिलहाल मैंने उसको मार के खत्म कर दिया। और भाई जल्दी से अंदर और भाई बाहर काफी सारे स्केलेटन है, मेरे को पोशन पीना ही पड़ेगा क्योंकि मेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं है। ठीक है भाई अब सीधे से आगे बढ़ते हैं। मेरे ख्याल से भाई बुक में ना एक और नई मॉब का नाम आ चुका है। ओके गाइस फाइनली मैं बाहर आ चुका हूँ, मैंने पोशन पिया था, इस वजह से मुझे सबको अच्छे से दिख रहा है। भाई यहाँ पे देखो स्केलेटन आ गया। वैसे वेट भाई मेरा अटैक उसको लग क्यों नहीं रहा था? मेरे ख्याल से शॉर्ट का डैमेज काफ़ी ज़्यादा मस्त है, पर मेरे ख्याल से भाई इसका एक्यूरेसी काफ़ी ज़्यादा बेकार है। या तो इसकी एक्यूरेसी बेकार, या तो भाई मैं डर के मारे ये लोग को मार नहीं पा रहा हूँ, या तो भाई मेरा हाथ फिसल रहा है। ओके ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पे और भी आवाज़ आ रहा है, कैसे तो करके मैं उन सबको मार के ख़त्म कर लिया, क्योंकि भाई भले ये काफ़ी सारे हैं पर इनको मारना काफ़ी ज़्यादा आसान है, क्योंकि मुझे इनका थोड़ा भी अटैक यानी डैमेज पड़ ही नहीं रहा है। ओके ठीक है, फिलहाल मामला तो पूरा शांत है। मेरे ख्याल से यहाँ पे अभी इतने सारे स्केलेटन नहीं है, पर भाई आवाज़ तो आ रहा तो ये देखो भाई मैं बोल ही रहा था, यहाँ पे अचानक से मेरे सामने आ गया भाई, मेरे हाथ में वो था। अच्छा मैं थोड़ा दूर आ गया बना भाई मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज दे देता। ओके ठीक है, वैसे मेरे को नहीं लगता कि भाई अभी इतने सारे बचे, वैसे साउंड तो कहीं से आ रहा है। वेट वेट वेट, मेरे को कहीं से डैमेज पड़ा। वो देखो भाई वहाँ पे बंदा खड़ा है, पहले इसको जल्दी से मारो। अबे यार पानी में गिरने की वजह से मेरा एम थोड़ा यहाँ वहाँ हो गया। ओके कोई डरने की बात नहीं है, ये भी भाई गधा स्केलेटन है, इसका एक भी एरो मेरे को लगा नहीं। हाँ पहला वाला लगा। वैसे इन सारे स्केलेटन भली काफ़ी सारे हैं, पर इनका एम जो है काफ़ी ज़्यादा बकवास है। भाई इसको देखो, मतलब भाई मेरा घर नहीं, हमने पक्का धर्मशाला समझ के रखा है। रोज़ पता नहीं कहाँ से इतने सारे जानवर आ जाते हैं। हाँ वैसे मेरा घर थोड़ा बाजू से खुला हुआ है, इसके लिए जानवर मेरे ख्याल से यहाँ पे गलती से गिर जाते हैं। मेरे ख्याल से मेरे को वहाँ पे भी जाके चेक करना चाहिए, क्योंकि भाई हर बार यहाँ पे कोई ना कोई मॉब रहता ही है। और ये देखो मैंने कहा था मेरे हाथ में भाई बॉटल कहाँ से आ गया। ओके ठीक है, जल्दी जल्दी मार के इसको खत्म करो भाई, जल्दी जल्दी। अबे यार एम लग जा मेरा। ओके ठीक है गाइस रात हो चुकी है, that's why जो गेट है वो भी बंद हो चुका है। तो अभी मुझे घर पे जाके सो जाना चाहिए, क्योंकि मैं अभी कुछ नहीं कर सकता। और मैंने पूरा एरिया भी चेक कर लिया भाई, अभी यहाँ पे कोई भी स्केलेटन नहीं बचा है, जितने ही बचे थे उन सबको मैंने मार के खत्म कर दिया। तो फिर चलते अभी सोते और सुबह को मैं निकलूंगा भाई प्लेस नंबर टू का सीक्रेट पता करने के लिए। ओके भाई लोग, तो फाइनली मैंने प्लेस नंबर टू का मैप ले लिया। अब यही जगह मुझे पहुंचाएगा प्लेस नंबर टू तक। तो फिर फटाफट चलते और रात को सोने से पहले मैंने काफी सारे जानवर को भी मार लिया, क्योंकि मेरे पास खाने पीने की कमी हो चुकी थी। और इवन अभी तो भाई फूड जमा करना काफी ज़्यादा आसान हो गया है, क्योंकि मेरा जो बो और सॉर्ड है उन दोनों में फायर एस्पेक्ट लगा है, जिस वजह से जैसे ही मैं जानवर को मारता हूँ मुझे सीधा पका हुआ खाना मिलता है। मैं इतना स्लो क्यों चल रहा हूँ? अच्छा ठीक है, मेरे को समझ में आ गया भाई। ये केव में मतलब जो हमारा मेज है उसमें हर जगह पे भाई स्पाइडी वेब बिछा हुआ है, जिसकी वजह से जैसे ही मैं फंसा हुआ है मेरा स्पीड काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाता है। और मैंने तो भाई सोचा था कि रात को मैं सीधा निकल जाता हूँ प्लेस नंबर टू के लिए, क्योंकि उस वक्त मैंने पोशन पिया हुआ था और मैं अपना पोशन वेस्ट नहीं करना चाहता था। फिर भाई मुझे याद आया कि गाइस दरवाज़ा बंद था और फाइनली अभी मैं आ चुका हूँ, यही टनल मुझे पहुँचाएगा प्लेस नंबर टू तक। फाइनली मैंने टनल को पार कर लिया, अब बस यहाँ से ऊपर चढ़ने के बाद मैं प्लेस नंबर टू पे पहुँच जाऊँगा। ओके गाइस, तो फाइनली मैं आ चुका हूँ। अब जैसा कि आप सब देख सकते हो यही है प्लेस नंबर टू और यहाँ से मुझे बस ऊपर चढ़ना है। वैसे एक मिनट, ये कौन है? अबे ये तो फ्लैश है भाई, तू तो मर चुका था, तू यहाँ पे कैसे आ गया? अभी क्या चल रहा है? ये सच में फ्लैश ही है ना, या फिर फ्लैश का कोई भूत या फिर आत्मा है, या फिर भाई ये इस जगह को कोई मॉन्स्टर है जो चूंकि फ्लैश का रूप लेके मेरे को डरा रहा है। गाइस मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा कि भाई फ्लैश मर चुका था, ये दोबारा से जिंदा कैसे हो गया। खैर छोड़ो, ये तो अच्छा ही है कि भाई हमारा कुत्ता जिंदा हो गया।
बट मैं ये सोच कि भाई कभी ऐसा ना हो कि मैं रात को सोया हूँ और एक कुत्ता आके मुझे मार दे, क्योंकि भाई सच में कुत्ता मर चुका था, वापस से ज़िंदा कैसे हो गया। खैर इसको छोड़ो, मुझे अपने भाई प्लेस नंबर टू के वो सीक्रेट जगह पे जाने का तैयारी करना चाहिए। इतना मेहनत करने के बाद फाइनली मैं ऊपर तक पहुँच चुका। और बस भाई यही है वो सीक्रेट जगह। वैसे वेट भाई मेरे को यहाँ से नीचे उतरना पड़ेगा। और पिछले बार मैंने वाटर बकेट का यूज़ करके मैं नीचे उतरा था, बट आप लोग को तो पता ही भाई वाटर बकेट वाले सिस्टम में मैं बिल्कुल भी अच्छा नहीं हूँ। भाई मैं एक तो हार्ट पे बचा था। वैसे मेरे को याद आ रहा है भाई नीचे भी ना एक सीक्रेट रास्ता है वहाँ पे जाने का, तो फिर मुझे यहाँ से नीचे कूदना पड़ेगा। अगर मैंने थोड़ा भी गलत जंप किया तो भाई मैं मर सकता हूँ। भाई अभी पता नहीं या तो मैं जिंदा रहूँगा या तो मैं मरूंगा, एक बार ट्राई करके देखते हैं। ओके ठीक है, तो जैसा कि आप सब देख सकते हो यहाँ पे टॉर्च लगा है, यानी यही वो नीचे का सीक्रेट वाला रास्ता है। तो फिर भाई आप पोशन को पहले बाहर निकाल लेते तो धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। वैसे भाई यहाँ पे उजाला तो है, मुझे मेरे ख्याल से पोशन पीने की ज़रूरत नहीं है, मैं टॉर्च लगाते लगाते ही आगे बढ़ जाऊँगा, कोई डरने की बात नहीं है। ओके ठीक है, बस वेट भाई मैं एक चीज़ तो भूल ही गया। भाई लोग आखिरकार मुझे पोशन पीना ही पड़ा क्योंकि मैं एक चीज़ तो भूल ही गया था। भाई यहाँ पे पॉइजन्स वाला वाटर है जिससे काफ़ी बेकार वाला इफेक्ट पड़ता है और अंधेरे में उससे बचना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। वैसे मैं टावर के पास आया और यहाँ पे मुझे एक भी चेस्ट नहीं मिला, पता नहीं भाई ये सब क्या चल रहा है। वैसे मेरे कुत्ते को इफेक्ट नहीं पड़ता भाई, देखो जैसे ही मैं पानी में गिरा मुझे इफेक्ट पड़ना स्टार्ट हो गया। भाई यार ये काफ़ी ज़्यादा डेंजर इफेक्ट मतलब रुकता ही नहीं है, जब तक मेरा हेल्थ भाई आधे से ज़्यादा कम ना कर दे तब तक ये होता ही रहेगा। वैसे पहले भी मैं ये वाले चेस्ट तक आया था, यहाँ की मैंने सबसे तो लूटी थी पर कुछ कुछ चीज़ें बची थी। वैसे पता नहीं इन सब का क्या यूज है, फिर भी मैंने उठा लिया। और भाई ये देखो भाई फटाफट बाहर निकलो। ओके ठीक है, मैं फाइनली बचा। भाई मैं कितने सारे पानी में गिर चुका था। ओके ठीक है, अभी आगे बढ़ते यहाँ पे एक और टावर था जहाँ पे मैंने पिछले बार लूटा नहीं था क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे मॉब स्पॉन हो गए थे। भाई यार ये टावर गया कहाँ पे, काम करते थोड़ा ऊंचाई पर चढ़ते फिर देखते, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे घासेस है, ग्रास है जिसकी वजह से मुझे दिखता नहीं। ओके ठीक है, ओके ठीक है, टावर तो मुझे मिल चुका है और सामने मुझे चेस्ट भी दिख रहा है। फटाफट चेस्ट को लूटते और इस बार यहाँ पे कोई भी मॉब स्पॉन हुआ ना भाई मैं इसको मार के बैंड बजा दूंगा। फाइनली मैंने वो चेस्ट लूटा और चेस्ट में भाई मुझे काफी मस्त मस्त चीजें मिली। वैसे मैं ये सोच रहा हूँ पहले मैं जब भी टावर के थोड़ा सा भी पास आता था भाई यहाँ पे मॉब स्पॉन हो जाता था। वैसे भाई अभी मैं इतना पास आया, मैं चेस्ट लूट के भी गया और अभी तक एक भी मॉब स्पॉन नहीं हुआ। वैसे यहाँ पे आवाज़ तो आया था, वैसे हाँ मेरे ख्याल से भाई ये देखो मैं बोल ही रहा था आवाज़ आया और यहाँ पे मॉब स्पॉन भी हो गया। वैसे भाई मेरा कितना ज़्यादा पावरफुल बॉय, मतलब पहले इन मॉब को हराने के लिए मुझे भाई दस बीस फटका मारना पड़ता था, पर अभी मैंने एक दो फटके में मार के ख़त्म कर दिया। ओके ठीक है गाइस, मैं पानी में गिर गया तो मुझे काफ़ी ज़्यादा डैमेज पड़ा और साथ में पता नहीं यहाँ पे मॉब कहाँ से स्पॉन हो गया। भाई मैं टावर के पास नहीं गया फिर भी मॉब स्पॉन हो गया। आप लोग जैसे कि देख सकते हो भाई सामने इतना बड़ा गहरा खड्डा है और यहाँ के भाई जितने भी टावर है वो सब मैंने लूट लिया है और अब मुझे आगे जाना पड़ेगा, पर आगे जाने के लिए भाई मुझे बड़ा सा गड्ढा पार करना पड़ेगा। और ये देखो भाई फैंटम आ रहा तो मैं पानी में गिर गया उसको मारते मारते।
ओके ठीक है, मेरे ख्याल से वो जो मॉब स्पॉन हुआ था उसको मैंने मार दिया। अब मुझे भाई इस गड्ढे को पार करना पड़ेगा, पहले अपना हेल्थ फुल करते हैं। एक मिनट, आगे जाने से पहले भाई नीचे कुछ तो दिख रहा है। नीचे भाई कोई तो टनल या फिर केव बना है, मेरे को वहाँ पे जाना है। मेरे ख्याल से वहाँ पे कुछ मजेदार चीज़ों को मैं पानी में जंप करके, वैसे मेरे को डैमेज नहीं पड़ेगा वैसे फिर। भाई एक मिनट, मैं तो भूल ही गया, ये नॉर्मल पानी है ही नहीं भाई, ये पॉइजनस वाला वाटर है। भाई मुझे कितना सारा डैमेज पड़ रहा है, फटाफट भाई फूड खाओ, मेरे को अपना हेल्थ फुल करना पड़ेगा। पता नहीं यार मैं मर ना जाऊँ। भाई यार मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी, मैं भूल कैसे कि भाई ये नॉर्मल वाटर नहीं है, ये पॉइजनस वाला वाटर है। ओके ठीक है, तो यहाँ पे मुझे वुड प्लैंक्स लगाते लगाते ऊपर जाना पड़ेगा। फाइनली मैं ऊपर तक आ चुका और मेरा शक सही निकला। भाई यहाँ पे एक टनल है। ओके ठीक है, फटाफट भाई आगे भागो। वैसे भी वहाँ पे एक चेस्ट भी है और मैं पॉइजनस वाले वाटर में गिर गया था। ओके ठीक है, मैंने यहाँ पे वुड प्लैंक भी लगा दिया। फटाफट आगे बढ़ते वैसे यहाँ पे काफी सारे मॉब का आवाज आ रहा है, वैसे कोई दिख भी नहीं रहा। और वैसे वेट भाई यहाँ पे क्रीपर, जल्दी भागो। एक मिनट, क्रीपर तो फुट गया। और ये कौन है भाई? हवा में कुछ तो लाल लाल आँख और मुंह जैसे दिख रहा है, मेरे ख्याल से कोई स्पाइडर है। वैसे इनविजिबल स्पाइडर है क्या? आखिर इसका बॉडी क्यों नहीं दिख रहा है जब इसका आँख और मुंह दिख रहा है? तो इतना मेहनत करने के बाद भी भाई मैं उस चेस्ट को नहीं लूट पाया, क्योंकि वहाँ पे इनविजिबल वाला स्पाइडर है जिनसे फाइट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि वो लोग भाई कहाँ से आ रहे कहाँ से डैमेज दे रहे कुछ भी पता नहीं चलता। और भाई साथ में वहाँ पे क्रीपर का स्पॉन है और जो क्रीपर स्पॉन होते हैं वो भी भाई इफेक्ट वाले हैं। और आप लोग देखो यार मेरे कुत्ते का भी इतना ज़्यादा हेल्थ कम हो गया, यानी उन लोगों ने मेरे कुत्ते को भी इतना ज़्यादा डैमेज दिया। पहले इसको खाना खिला के इसका हेल्थ फुल कर दिया मैंने। और भाई मेरे को भी खाना खा के अपना भी हेल्थ फुल करना चाहिए, फिर मैं आगे बढ़ूंगा माइनिंग के लिए। फिलहाल मैं इस साइड तो आ चुका और यहाँ पे जितने भी टावर है वो सब अभी तक मैंने लूटे नहीं है। ओके ठीक है, धीरे धीरे आगे बढ़ते ज़्यादा आवाज़ नहीं करेंगे। वैसे यहाँ पे मुझे सामने चेस्ट दिख रहा है, बस यहाँ पे कुछ स्पॉन हो, मेरे को डैमेज कैसे पड़ा? अच्छा ठीक है, मैं पानी में गिर गया, यहाँ पे मेरे को मिल्क मिला। भाई मेरे को एक और पोर्शन ऑफ नाइट मिल गया। ओके बहुत सही, यहाँ पे एक और पोर्शन मिला। और फटाफट भाई यहाँ से भागो, दूर जाओ, क्योंकि यहाँ पे भाई कोई भी स्पॉन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर अभी कोई मॉब स्पॉन हो गया तो भाई फाइट करना थोड़ा बहुत मुश्किल हो जाएगा। वैसे वेट, मेरे ख्याल से हाँ भाई सच में स्पॉन हो भी चुका है यार। मैं वहाँ से भागा फिर भी स्पॉन हो गया। ओके ठीक है, ये जो विच था ये तो भाई पानी में अटक चुका था और ये खुद ही मर गया अपने ही पॉइजनस इफेक्ट से। और भाई ये देखो फैंटम आया, उसको मैंने मार के खत्म किया। वेट एक मिनट भाई, मेरे पॉइजनस वाला इफेक्ट खत्म हो रहा है, मेरे को फटाफट एक पोशन पीना पड़ेगा। पहले भाई साइड में आओ जल्दी से, यहाँ पे और कोई तो स्पॉन नहीं हुआ ना। ओके ठीक है, पहले जैसे अंधेरा होगा। एक मिनट, ये कौन है भाई? अंधेरे में मेरे को किसी का हेल्थ दिख रहा है, यहाँ पे कोई तो है। हेलो ब्रदर कौन है? अरे एक मिनट भाई, ये तो क्रीपर है, जल्दी से इसको मार के खत्म करो। ओके ठीक है, फाइनली ये मर चुका है। फाइनली मैंने पोशन पी लिया और अभी भी मेरे पास बस एक ही पोशन पड़ा है, जो मुझे एक्स्ट्रा पोशन मिला था उस चेस्ट में मैंने वही वाला पोशन पिया। ओके ठीक है, अभी आगे बढ़ते मेरे को सामने एक और टावर दिख रहा है, मुझे वहाँ पे भी जाके लूटना है। ओके ठीक है, फाइनली मैं बच गया क्योंकि मैं थोड़ा सा भाई हल्का सा मेरा जो पैर है वो पोशन वाले पानी में टच हो गया था। फटाफट आगे बढ़ते भाई वो रहा वहाँ पे टावर हो भाई, वेट वेट। ओके ठीक है, मैं फाइनली बचा, मैं सीधा भाई पानी में गिर ही गया था। पहले खा के अपना हेल्थ फुल करते और एक मिनट भाई मेरा कुत्ता कहाँ गया? एक मिनट भाई, तेरा इतना हेल्थ कैसे कम हो गया? अभी तो मैंने इसको खाना खिलाया था, मेरे ख्याल से भाई लगता है अभी हमारे कुत्ते को ही पोशन वाले पानी से इफेक्ट पड़ने लग गया है। ओके ठीक है वेट, यहाँ पे भाई चेस्ट होना चाहिए था, पर यहाँ पे चेस्ट क्या हुआ? एक मिनट, अरे हाँ मैं भूल गया भाई, कोई कोई टावरों के नीचे चेस्ट नहीं मिल रहा है। ओके ठीक है, तो यहाँ पे और भी दो तीन टावर है, मुझे वहाँ पे भी लूट के देखना चाहिए। तो यहाँ पे भाई और भी काफ़ी सारे टावर आगे बढ़ते हैं। ओके ठीक है, तो अभी मैं दूसरे वाले टावर के पास आया और यहाँ पे मुझे चेस्ट भी मिल गया। तो चुपचाप आगे बढ़ते और चेस्ट को लूटते। ओके ठीक है, मेरे को एक और पोशन ऑफ़ नाइट मिला, साथ में एक और भाई दूसरा वाला पोशन मिला, और भी इसमें काम की चीज़ बट वेट भाई यहाँ पे काफ़ी सारे मॉब स्पॉन हो गए। एक मिनट भाई वो लोग मेरे को डैमेज दे रहे, फटाफट भागो, जल्दी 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 जल्दी। पहले मैं इस टावर से थोड़ा दूर जाऊँगा ताकि यहाँ पे और भी कई काफ़ी सारे मॉब स्पॉन ना हो। और फिर भाई एक एक करके मैं इन सबका ऐसे ही बैंड बजाते जाऊँगा। आओ भाई बस एक मिनट तुम लोग पास में आओ, फिर मैं तुम लोग को भाई मार के बताता आ भाई जल्दी से आ। ओके ठीक है, ये तो मर गया। और भाई यहाँ पे क्रीपर आ चुका है, क्रीपर सॉरी ये भाई क्या नाम है इसका बीच भाई पानी में गिरने की वजह से वर्ड भी गलत गलत बोल रहा ओके ठीक है फाइनली बच गया। और यहाँ पर एक बस एक फैंटम बचा है भाई यार, जल्दी से तू भी मर जा। ओके ठीक है, एक मिनट भाई मेरा हेल्थ कितना ज़्यादा कम हो चुका है, मैं बस हाफ़ एचपी पे बचा हूँ। ओके ठीक है, मेरा कुत्ता भी भाई पानी में फुल मजे कर रहा है। अभी मुझे आगे बढ़ना चाहिए, दूसरे टावर के पास जाना चाहिए। वैसे मैंने यहाँ के सारे टावर लूट लिया, अब बस एक दो ही ऐसे टावर बचे होंगे जिन्हें लूटना बाकी होगा। और मेरे सामने एक टावर है भाई जिसे मैंने अभी तक लूटा नहीं है। वैसे वेट भाई ये तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इस टावर का जो चेस्ट है वो इस टावर से काफ़ी ज़्यादा दूरी पे है, यानी मैं चेस्ट को आराम से लूट पाऊँगा और कोई भी मॉब स्पॉन नहीं होगा। तो फटाफट चेस्ट को लूटते भाई। इस वेट भाई इसमें कितने सारे डायमंड मिल चुके हैं। साथ में भाई एक पोशन ऑफ नाइट भी है, इसमें जितने भी चाहिए भाई सब कुछ फटाफट लूट लेते हैं। हमारे पास काफ़ी सारा टाइम भी है। मैं यहाँ पे बस ऐसे ही घूम रहा था और देख रहा था कि कहीं मुझसे कोई टावर छूट तो नहीं गया। और सच में भाई मेरे को यहाँ पे एक और टावर मिला है जो कि भाई इस टनल के मतलब इस गड्ढे के वो साइड पे। मेरे को बस ब्रिज बनाते हुए वो साइड पे जाना है और उस टावर को लूटना है। फटाफट भाई उस टावर को लूटेगा, फिर मैं यहाँ से निकल जाऊँगा क्योंकि मैंने यहाँ के मैक्सिमम सारे टावर लूट लिए। बस ये एक लास्ट टावर बचा है जिसे लूटना बाकी है। वैसे वेट मेरे ख्याल से यहाँ पे कोई तो स्पॉन हुआ है। देखो भाई मेरे को लग ही रहा था क्योंकि मेरे को आवाज़ आया। भाई यहाँ पे एक मॉब स्पॉन हो चुका है, पहले मेरे को उसको मार के ख़त्म करना पड़ेगा। मैंने अगर मैं चेस्ट को लूटूँगा तो भाई ये मेरे को डैमेज देता रहेगा पीछे से। ओके ठीक है, बस आ भाई एक बार तो मेरे पास आ, अब बस एक दो फटका और मारना फिर ये मॉब खत्म हो गया है, मतलब मर जाएगा। ओके ठीक है, वैसे वेट मेरे को डैमेज कहाँ से पड़ा? ओके ठीक है भाई यार मैं तभी मेरे को ऊपर से ही कहीं तो डैमेज नहीं दे रहा, या तो फिर मैं पानी वाले मतलब पॉइजस वाले वाटर में गिर गया था। ओके ठीक है, वो रहा भाई, वो उस चीज़ का कवर ले रहा है, फिर भी मैं इसको अपने एरो से मार के ख़त्म कर दूंगा। ओके ठीक है, मेरे ख्याल से वो मर चुका है। वैसे अभी भी आवाज़ आ रहा है, मतलब मेरे ख्याल से भाई यहाँ पे और भी कोई मॉब है जो स्पॉन हो चुका है। ओके ठीक है, ध्यान देता भाई, देखो मैंने कहा था। वैसे वेट मेरे ख्याल से मेरे को टावर से थोड़ा दूर जाना पड़ेगा क्योंकि मैं टावर के पास में खड़ा हूँ, इसलिए मेरे ख्याल से यहाँ पे एक एक करके मॉब स्पॉन होते जा रहे हैं। भाई इस मॉब को देखो, मतलब कैसे हम लोग को डैमेज दे रहा है। वैसे वेट भाई वो वाला मॉब अभी तक मरा नहीं, वो अभी तक जिंदा था। पहले इसको भाई फटाक से मार के खत्म करो। ओके ठीक है भाई आ तू बस। ओके ठीक है भाई वो जो विच है वो नीचे उतर चुका है, फटाफट इसको मार के खत्म करो क्योंकि भाई उसने हम लोग को इफेक्ट भी दे दिया है। ओके ठीक है फाइनली मैंने सबको मार के खत्म कर दिया। भाई मेरे को खाना खाना पड़ेगा क्योंकि मेरा हेल्थ काफ़ी सारा कम हो रहा है। ओके ठीक है फटाफट खाना खाओ। एक मिनट गाइस यार मेरा कुत्ता कहाँ गायब हो गया? ओके ठीक है भाई ये रहा फ्लैश, पता नहीं ये पानी में क्या कर रहा है। और एक मिनट वो कौन है? अबे भाई ये तो क्रीपर है भाई, जल्दी भागो जल्दी भागो जल्दी भागो। ओके ठीक है एक मिनट, पीछे क्रीपर फुटा हो भाई, पीछे तो मेरा कुत्ता था, कहीं मेरा कुत्ता तो नहीं मर गया?
एक मिनट भाई, ओके ठीक है, मेरा कुत्ता भाई यहीं पे। मेरे को लगा कि भाई मैंने दोबारा से अपने कुत्ते को खो दिया। गाइस यार मैं उस चेस्ट को नहीं लूट सकता क्योंकि मेरे पोर्शन का इफेक्ट खत्म हो रहा है। और भाई उस चेस्ट को लूटने के लिए मुझे एक और पोर्शन पीना पड़ेगा क्योंकि भाई वहाँ पे जैसे ही मैं जा रहा हूँ काफ़ी सारे मॉब स्पॉन हो रहे हैं। और भाई गाइस यार टॉर्च लगाते लगाते उन सब मॉब्स को मारना काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। तो मैं अपना एक और पोर्शन वेस्ट नहीं करना चाहता, बस एक चेस्ट के लिए। इसके लिए भाई यार मैं यहाँ से जा रहा हूँ क्योंकि अभी हम लोग कुछ कर भी नहीं सकते। और ये तो अच्छा है कि भाई जब तक मैं कोई टावर के पास नहीं जाऊँगा कोई भी मॉब स्पॉन नहीं होगा। तो हम लोग आराम से बस यार मेरे को टॉर्च लगाते लगाते पॉइजन्स वाले वाटर से बचना है और शांति से यहाँ से बस बाहर निकलना है। फाइनली गाइस हम लोग ने इस जगह को पूरा लूट लिया और सबसे मज़ेदार बात तो ये कि भाई हमारा कुत्ता फ्लैश वापस आ गया। पर अभी तक हमारी मुश्किलें खत्म नहीं हुई क्योंकि मैं अभी तक इस मेज से बाहर नहीं निकल पाया हूँ। और सबसे मेन बात तो ये कि भाई हमारा जो कुत्ता है वो असली हमारा ही कुत्ता है या फिर कोई भूत या फिर कोई चुड़ैल है, ये चीज़ मुझे अभी तक पता नहीं है। That's why मुझे अपने कुत्ते के ऊपर भी थोड़ा बहुत रिसर्च करना पड़ेगा और जब तक ये सब प्रूफ ना हो जाए कि भाई वो हमारा ही कुत्ता है, मुझे तब तक अलर्ट रहना पड़ेगा, खास करके रात को। और हाँ आप लोग नेक्स्ट एपिसोड देखना बिल्कुल मत भूलना क्योंकि हो सकता है कि गाइस यार नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग को हमारे कुत्ते का असलियत पता चल जाए। और आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि मुझे फ्लैश को अपने साथ रखना चाहिए या फिर नहीं। और आप लोग चाहो तो मुझे इंस्टा, TWITTER, Facebook हर जगह पे फॉलो करके वहाँ पे भी कमेंट कर सकते हो, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में। और हाँ don't forget to watch next episode.